इस tutorial में हम Probability के ऊपर बात करेंगे कि Probability क्या होती है, इसको कैसे फाइंड आउट किया जाता है, और ब्रॉडली इसको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, थ्योरेटिकल एंड एक्सपेरिमेंटल। तो हम इसके ऊपर भी बात करेंगे और उसके अलावा ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं इसकी, ट्रायल, आउटकम, इवेंट, तो इन सब के बारे में भी हम बात करेंगे। और उसके लिए हम इन ऑब्जेक्ट्स को यूज़ करके ये real life examples लेके हम इन सब चीज़ों को और Probability को समझेंगे। अब Probability का बड़ा ही सिंपल सा मतलब है कि किसी भी इवेंट के होने के कितने चांसेस हैं। अब सबसे पहले हम थ्योरेटिकल Probability के बारे में बात करते हैं, इसको समझते हैं। देखो, ये मेरे पास अगर एक कॉइन है जिसके एक साइड में हेड्स है और एक साइड में टेल्स, जब मैं इसको टॉस करूँगा तो या तो ये जब गिरेगा तो इसके ऊपर वाली साइड पे हेड होगा या फिर टेल्स होगा, राइट। यही दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो यानी कि दोनों के आने के चांसेस क्या हैं, फिफ्टी फिफ्टी, राइट। या तो ये आएगा या वो आएगा। तो इसकी Probability फिफ्टी परसेंट हो गई, इसकी Probability भी फिफ्टी परसेंट हो गई। अच्छा, इसको हम आगे और समझते हैं। पहले मैं ये बात कर लेता हूँ फिफ्टी परसेंट जो मैंने बोला। देखो, Probability कभी भी आपकी ज़ीरो से कम नहीं हो सकती और वन से ज़्यादा नहीं हो सकती, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है। और अगर परसेंटेज में आप लेके जाते हो तो उसका मतलब ज़ीरो से कभी कम नहीं हो सकती और हंड्रेड परसेंट से कभी ये ज़्यादा नहीं हो सकती, राइट। अब किसी चीज़ के होने की Probability हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा तो हो नहीं सकती और ना होने की ज़ीरो परसेंट से कम नहीं हो सकती। तो ये बात तो आप हमेशा याद रख लो कि Probability ज़ीरो और वन के बीच में ही लाई करेगी, ज़ीरो भी हो सकती है, वन भी हो सकती है, ओके। और परसेंटेज में ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट, ओके। अब हम इसको सिर्फ ज़ीरो और वन इन टर्म्स में ही बात करेंगे रादर देन परसेंटेज में बात करें, ठीक है। अब हम फिर से इस कॉइन की बात करते हैं। अब इस कॉइन का मैं जो इवेंट चाहता हूँ, जैसे मान लो मैं गेम खेलने गया था, मैंने हेड्स मांग लिया, ठीक है, तो मेरा फेवरेबल जो आउटकम है, मेरा Favourable outcome जो है वो हेड्स हो गया। लेकिन टोटल पॉसिबल Outcomes कितने हैं, दो, क्योंकि हेड्स भी आ सकता है और टेल्स भी आ सकता है। मेरा Favourable outcome क्या है, हेड्स, और वो कितने हैं, सिर्फ एक, वो एक ही साइड पे है, ठीक है। ये दो हैं, तो यानी कि वन डिवाइडेड बाय टू, मतलब मेरा जो Favourable outcome है वो divided by total outcomes, total possible outcomes, not total outcomes, I should write total possible outcomes, okay. Total possible outcomes मेरे पास दो हैं, मेरी फेवर में सिर्फ एक है, तो Probability हो गई वन बाय टू, यानी कि मेरी फेवर में जितने Outcomes हैं उनको मैं टोटल पॉसिबल आउटकम से डिवाइड करूं तो वो Probability होती है, यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव Probability है मेरी जीतने की, ठीक है, और हारने की भी ज़ीरो पॉइंट फाइव है इस केस में।
ये होती है हमारी थ्योरेटिकल Probability. एक्सपेरिमेंटल के ऊपर मैं बाद में आता हूँ, ठीक है। अब इसी की हम एक और एग्जांपल समझते हैं। अब मैं ये डाइस ले लेता हूँ, ठीक है। ये डाइस जो है ये बिल्कुल इवन डाइस है, यानी कि इसकी सारी साइड्स बिल्कुल सेम साइज़ की हैं, ठीक है। और छः साइड्स हैं और छः की छः साइड्स में क्या है, one two three four five six, ठीक है। हर साइड में एक एक नंबर है। अब इसमें अगर मैं इस डाइस को फेंकूं, अगर मैं इस डाइस को फेंकूं तो मेरे पास टोटल पॉसिबल Outcomes क्या क्या हो सकती हैं? या तो वन आ सकता है, या टू, या थ्री, या फोर, या फाइव, या सिक्स, यही आएगा, इसके अलावा और कुछ नहीं आ सकता। यानी कि मेरी टोटल पॉसिबल Outcomes कितनी हो गई, छः, सिक्स इन टोटल हो गई। अच्छा, अब मान लो कि मैं ये चाहता हूँ कि सिक्स आए, जब मैं इसको फेंकूँ तो सिक्स आए, तो जब मैं इसको फेंकूँ सिक्स आए तो इसका मतलब मेरी फेवरेबल आउटकम क्या है, सिर्फ और सिर्फ सिक्स, ठीक है। मेरी फेवरेबल आउटकम है सिर्फ सिक्स, यानी कि टोटल कितनी है मेरी फेवरेबल Outcomes, ओनली वन, क्योंकि सिक्स सिर्फ एक साइड पे है तो फेवरेबल आउटकम मेरी जो है वो सिर्फ एक है। तो यानी कि मेरे जीतने की Probability कितनी हो गई, वन बाय सिक्स, ठीक है। अच्छा, अब हम इसको दूसरी तरीके से समझते हैं। अब मान लो कि मैं कोई और गेम खेल रहा हूँ जिसमें मैं तब जीतता हूँ जब इसको फेंकने पे इवन नंबर आता है। तो अब मैं ये कह रहा हूँ कि मैं तब जीतूंगा जब इवन नंबर जो है उस पे ये लैंड करता है। तो अब इवन नंबर इसमें कौन-कौन से हो सकते हैं, टू, फोर एंड सिक्स, ठीक है, टू, फोर और सिक्स हो सकते हैं। तो इस केस में मेरे फेवर में टोटल कितने Outcomes हैं, मेरे Favourable Outcomes कितने हैं, टू, फोर, सिक्स, यानी कि टोटल थ्री। टोटल पॉसिबल अभी भी सिक्स ही हैं, ठीक है, टोटल पॉसिबल अभी भी सिक्स हैं, लेकिन मेरी फेवर में अब कितने हैं, तीन। तो मेरी Probability कितनी हो जाएगी, थ्री बाय सिक्स, यानी कि वन बाय टू, यानी कि मेरे फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं जीतने के, ठीक है। तो ये होती है आपकी थ्योरेटिकल Probability कि आप ये देखते हो कि जो आउटकम है, ये जो आउटकम है आपकी फेवर में जितने आउटकम हैं वो हो गए आपके Favourable Outcomes, और टोटल possible Outcomes, इसके जितने भी टोटल possible Outcomes हो सकते हैं वो हो गए टोटल possible Outcomes. तो आप Favourable Outcomes को जब टोटल possible आउटकम से डिवाइड कर देते हो तो वो आपकी थ्योरेटिकल Probability आ जाती है, जिसको हम क्लासिकल Probability भी बोलते हैं। अब हम इवेंट के बारे में बात करते हैं। देखो, जैसे मैंने अभी अभी एग्जांपल ली थी कि मैं अगर इवन नंबर आता है तो मैं जीतता हूँ, ठीक है, अदरवाइज मैं हार जाता हूँ, ओके। तो जब मैं इस डाइस को फेंकूंगा तो एक इवन नंबर का आना एक इवेंट है।
ऑड नंबर का आना एक इवेंट है। ओके, तो मैंने इवन नंबर मांगा तो इवन नंबर का आना मेरे लिए एक इवेंट हो गया, और उस इवेंट की टोटल पॉसिबल Outcomes क्या क्या हो सकती हैं, टू फोर सिक्स, यानी कि टोटल थ्री, जैसे अभी अभी हमने बात की थी, ठीक है। तो ये तो सिंपल सी बात हो गई, कोई बात नहीं है कि इवेंट हमें समझ में आ गया। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एक इवेंट जो है वो या तो Independent होगा या Dependent होगा। दो तरह के हमारे पास Events होते हैं। Independent इवेंट का क्या मतलब, देखो अब मैं ये डाइस को एक बार फेंकता हूँ, ये मेरे पास टू आ गया, यानी कि एक इवन नंबर आ गया। अब अगर मैं इसको दोबारा फेंकूँ फिर से, तो क्या ज़रूरी है कि ये फिर से इवन नंबर आएगा? क्या इस बार जब मैं इसको फेंकूँगा, इसका पिछली बार जब मैंने इसको फेंका था उससे कोई रिलेशनशिप है? कोई रिलेशनशिप नहीं है। मैं दूसरी बार फेंकूँगा तो ऑड नंबर आ सकता है। अब जब तीसरी बार फेंकूँगा तो क्या उसका पिछले दोनों से कोई लिंक है? कोई लिंक नहीं है। तो इस तरह के Events को हम बोलते हैं Independent events. अब हम ये एग्जांपल लेते हैं, ये मेरे पास तीन गोल्डन कंचे हैं और तीन ब्लू कंचे, ठीक है। अब इनमें से रैंडमली अगर मैं कोई एक कंचा जो है वो ड्रॉ करूं तो उसका ब्लू होने की Probability जितनी है उतनी ही गोल्डन की Probability है, क्योंकि तीन कंचे ये हैं, तीन ये हैं, ठीक है। अब मान लो मैं इस कंचे को अब वापस इधर नहीं रखता, इसको मैं बाहर रख देता हूँ। अब जब इसमें से मैं दोबारा एक कंचा निकालने की कोशिश करूँगा तो Probability डिफरेंट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि एक कंचा अब इसमें कम है, तो यानी कि दोबारा जब मैं कंचे निकालूंगा तो उसमें ब्लू के निकालने की Probability क्या है वो डिपेंड करता है पहले इवेंट के ऊपर। तो ये सेकंड इवेंट जो है वो फर्स्ट इवेंट के ऊपर Dependent है, तो सेकंड टाइम इसकी Probability सेम नहीं रहेगी। अगर मान लो मैं इसको वापस डाल देता हूँ और फिर से निकालता हूँ, फिर बराबर हो जाएगी Probability. तो ये इवेंट तो हो गए Independent इवेंट। अगर मैं इन छः में से कोई एक कंचा निकालता हूँ तो जितनी ब्लू की Probability उतनी गोल्डन की। मैंने कंचा निकाला, फेयर इनफ, नोट किया, वापस रख दिया। वापस रखने के बाद फिर से एक कंचा निकाला, उसको नोट किया, फिर वापस रख दिया, ठीक है। लेकिन मैं रैंडमली निकाल रहा हूँ, देख के नहीं निकाल रहा, ठीक है। मुझे नहीं पता मैं कौन सा कंचा निकाल रहा हूँ, मैं देख के नहीं निकाल रहा। लेकिन अगर मैं इसको वापस रख देता हूँ तो वो Independent events हो गए। लेकिन अगर मैं एक बार निकालने के बाद फिर जब दूसरा निकालता हूँ तो दूसरे की इवेंट की Probability पहले इवेंट के ऊपर डिपेंड करती है, तो वो Dependent events हो गए। ओके, अब हम बात करते हैं Equally लाइकली की। देखो Equally लाइकली का मतलब क्या है कि जैसे ये मेरे पास जो डाइस है, इस डाइस की सारी साइड्स बिल्कुल एक साइज़ की एक डायमेंशंस की, और इसका वेट भी बिल्कुल इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है कि ये किसी भी साइड पे कभी भी लैंड कर सकता है, ठीक है। ये हो गया मेरे पास एक ऐसा ऑब्जेक्ट जो इक्वली लाइकली है, इसकी कोई भी साइड की Probability आने की, किसी भी साइड पे किसी भी नंबर का ऊपर आने का Probability जो है वो बराबर है, ठीक है। अगर मैं ये कॉइन ले लूँ तो ये कॉइन इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है दोनों साइड पे, वेट इसका साइज सब कुछ सेम है, तो इस तरफ को गिरेगा या इस तरफ को गिरेगा, इक्वली लाइकली हो गया। अब मैं ये एग्जांपल लेता हूँ, ये मेरे पास एक क्यूबॉइड है, ठीक है। अब ये क्यूबॉइड को अगर मैं ऐसे फेंकता हूँ तो ये किस तरफ को लैंड करेगा? डेफिनेटली ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, इसका साइज़ और वेट, ये वाली साइड इसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा है, इस साइड का सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा है, और ये जो बाकी चार साइड्स हैं ये छोटी-छोटी हैं, तो अगर मैं इसको ऐसे भी फेंकूं तो ज़रूरी नहीं है कि ये उधर लैंड करे, क्योंकि उसकी वेट से ये गिर जाता है बार-बार। तो ये अगर मैं इसमें अगर Probability फाइंड आउट करूं कि ये इधर गिरेगा, इधर गिरेगा कि इधर गिरेगा या इधर गिरेगा, तो ये जो Events हैं ये इक्वली लाइकली Events नहीं हैं। डाइस की केस में, कॉइन के केस में मेरे सारे जो साइड्स हैं, सारे Events जो हैं वो इक्वली लाइकली हैं, सबके आने की Probability बराबर है। लेकिन इसमें क्या है, ये बायस्ड है, ये ऑलरेडी बायस्ड है, इसमें इसके आने की Probability ज़्यादा है, इसके आने की कम और इसके आने की तो बहुत ही कम, राइट। तो ये होता है इक्वली लाइकली Events. तो डाइस हो गया, कॉइन हो गया, कंचे हो गए सेम साइज़ के। अगर कंचा एक बहुत बड़ा यूज़ कर लूँगा तो फिर भी वो इक्वली लाइकली नहीं होगा, क्योंकि उसमें साइज़ एक बड़ा हो गया तो उसके पिक करने की Probability बढ़ जाएगी, right. So equally likely events वो होते हैं जिनकी Probability, जिनकी थ्योरेटिकल Probability इक्वल हो। दूसरा एग्जांपल हम ये ले सकते हैं, जैसे मैं अगर डाइस को रोल करूं तो एक इवेंट है कि वन आना चाहिए, तो वन आने की Probability क्या है, वन बाई सिक्स, राइट। और दूसरी तरफ मैं एक इवेंट ले लूं कि इवन नंबर आना चाहिए, तो इवन नंबर की Probability आने की क्या है, थ्री बाई सिक्स। तो इन दोनों Events की Probability डिफरेंट हो गई, सो इसलिए ये दोनों इवेंट इक्वली लाइकली Events नहीं हैं। अब हम बात करते हैं एक्सपेरिमेंटल Probability की। इसको समझने से पहले मैं एक छोटा सा एक एक्टिविटी करता हूँ। मैं क्या करता हूँ कि मैं इस कॉइन को दस बार टॉस करके देखता हूँ कि हेड्स कितनी बार आता है और टेल्स कितनी बार आता है, ओके।
तो ये इसको जब मैंने 10 बार टॉस किया तो 6 टाइम्स मेरे पास क्या आया, हेड्स, और 4 टाइम्स मेरे पास क्या आया, टेल्स। तो अब जब मैं इसकी Probability फाइंड आउट करूँगा तो ये जो probability on the basis of this experiment हुई, ये जो मेरे पास डाटा आया, इस Probability को हम बोलते हैं एक्सपेरिमेंटल Probability. अब देखो टोटल Trials मेरे कितने थे, अब हम ट्रायल की बात कर रहे हैं। ट्रायल मतलब जितनी बार मैंने कॉइन को टॉस किया वो मेरा हर बार एक ट्रायल हो गया। तो मेरे टोटल ट्रायल थे 10 और उसमें से हेड्स आया 6 बार, तो इसका मतलब इसकी एक्सपेरिमेंटल या इसको एम्पेरिकल Probability भी बोलते हैं, वो कितनी हो गई 6/10, और टेल्स आने की 4/10। ओके, Probability का बेसिकली मतलब क्या होता है, देखो Probability होता है कि चांसेस क्या हैं कि जब मैं दोबारा कोई इवेंट करूँगा तो उसके आने के चांसेस क्या हैं। तो वो दो तरीकों से हम लोग फाइंड आउट करते हैं, एक होता है थ्योरेटिकल और एक होता है एक्सपेरिमेंटल। थ्योरेटिकल के on the basis of the logic, कि आपको लॉजिक क्या कहता है, थ्योरी क्या कहती है। थ्योरी ये कहती है कि जब मैं इसको फेंकता हूँ तो 50% Probability हेड्स आने की है, 50% Probability टेल्स आने की है। तो आइडली 5 बार ये आना चाहिए, 5 बार ये आना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकली ये ज़रूरी नहीं है कि दोनों 5-5 बार ही आएँ, तो उसमें डिफरेंस हो सकता है। ठीक है, प्रैक्टिकली ये तब पॉसिबल होता है जब हमारे पास ये डाटा बहुत बड़ा हो। वो कैसे, वो भी मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, अब थ्योरेटिकल Probability हेड्स आने की क्या थी, 1/2, लेकिन एक्सपेरिमेंटल कितनी आ गई, 6/10, यानी कि 3/5। ओके, तो ये डिफरेंट हो गई। ये भी मेरे पास थ्योरेटिकली तो ये होनी चाहिए 1/2, लेकिन ये मेरे पास आ गई 2/5, राइट। तो एक्सपेरिमेंटल Probability थ्योरेटिकल Probability से डिफरेंट हो सकती है। अब होता क्या है, अब मान लो इस कॉइन को मैंने 10 बार और फेंका, अभी 60% ये है, 40% ये है, 10 बार और फेंकूंगा तो ये 50-50% के थोड़ा क्लोज चला जाएगा। अब अगर मैं इन्हीं के Trials को और इंक्रीज़ कर दूं, मान लो मैं टोटल 20,000 टाइम्स कॉइन को टॉस करता हूं और उसमें से हेड्स जो है वो 9500 टाइम्स आता है और टेल्स जो है वो 10,500 टाइम्स आता है। ठीक है, तो अगर आप ध्यान से देखो तो दोनों में 1000 का डिफरेंस है। इस केस में इसकी हेड्स आने की Probability कितनी हो गई, 9500 बाय 20,000, और इसकी हो गई 10,500 बाय 20,000, यानी कि इसकी Probability मेरे पास कितनी आ जाएगी, तो ये मेरे पास आ जाएगी 0.475 और ये कितनी हो जाएगी 0.525। तो आप देखोगे कि जैसे जैसे हमारे Trials बढ़ते जाएंगे इनकी Probability थ्योरेटिकल Probability के आसपास जाती जाएगी। थ्योरेटिकल Probability दोनों की क्या थी, 0.5, राइट, इसकी भी 0.5, इसकी भी 0.5।
तो जैसे जैसे आपके Trials बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपकी एक्सपेरिमेंटल Probability जो है वो थ्योरेटिकल Probability के क्लोज जाती जाएगी। हम लोग नॉर्मली जब हमें क्वेश्चंस में काफ़ी सारा डाटा दिया होता है और उसके बेस पे हमें Probability फाइंड आउट करने को बोली जाती है, तो वो एक्चुअली एक्सपेरिमेंटल Probability होती है। जब हमें हिस्टोरिकल डाटा के बेस पे Probability निकालनी होती है तो उसको हम एक्सपेरिमेंटल Probability बोलते हैं। नॉर्मली इसको लिखने का तरीका ये होता है पी एंड then अंदर ई। ये ई का मतलब क्या है? इवेंट। इवेंट मतलब जैसे हेड्स आए या टेल्स आए, तो टेल्स एक इवेंट हो गया, हेड्स एक इवेंट हो गया। तो उसकी Probability जब हम निकालते हैं तो नॉर्मली उसको पी ई, पी एफ इस तरह से उसको हम रिप्रेजेंट कर देते हैं। ओके, फाइनली हम लोग ये बोल सकते हैं कि थ्योरेटिकल Probability और एक्सपेरिमेंटल Probability में फ़र्क क्या होता है। थ्योरेटिकल Probability होती है Favourable outcomes, total Favourable outcomes जो मुझे मेरी फेवर में है, divided by total possible outcomes. जैसे, जैसे एग्जांपल में मैंने ये लिया था कि डाइस, इसको मैं अगर मानता हूँ कि सिक्स जो है वो मेरी फेवर में है, ठीक है, तो सिक्स आने की टोटल फेवरेबल आउटकम जो है वो सिर्फ एक ही हो सकती है। इसको आप ऐसे भी कर सकते हो कि जैसे टोटल पॉसिबल Outcomes क्या है, one two three four five and six, ये टोटल पॉसिबल Outcomes हो गई, यानी कि छः। अब इसमें से मेरी फेवर में जो Outcomes हैं उसको आप एनसर्कल कर लो, ठीक है, तो सिर्फ एक ही ऐसी आउटकम है। अगर मैं सिक्स मानता हूँ कि सिक्स आने पे मैं जीतता हूँ तो मेरी फेवर में सिर्फ एक ही आउटकम है, तो मैं उसको यहाँ पे इसकी टोटल पॉसिबल Outcomes में से जो मेरी फेवरेबल है उसको मैं एनसर्कल कर लेता हूँ और उसको काउंट कर लेता हूँ, तो वो बनी सिर्फ एक और टोटल कितनी है छः, तो वन बाय सिक्स इसकी Probability हो गई थ्योरेटिकल Probability. दूसरी तरफ एक्सपेरिमेंटल Probability, जैसे मैंने कॉइन को टॉस किया, मैंने बीस बार कॉइन को टॉस किया तो बीस तो हो गए इसके Trials, ठीक है, तो जितने मेरे टोटल नंबर ऑफ Trials हैं, टोटल नंबर ऑफ Trials ट्वेंटी, और इसमें से अब हमें ये फाइंड आउट करना है कि हेड्स आने की Probability क्या होगी। और हेड्स जो है वो बीस बार जब मैंने फेंका वो उसमें से तेरह बार आ रहा है, थर्टीन टाइम्स वो हेड्स आया, तो उसकी एक्सपेरिमेंटल Probability बनेगी थर्टीन बाय ट्वेंटी। यानी कि ये जो मेरे पास हिस्टोरिकल डाटा है, इस हिस्टोरिकल डाटा के बेस पे, ये जो मेरे पास स्टैटिस्टिक्स हैं, इसके बेस पे मेरी Probability हेड्स आने की Probability अब कितनी है, थर्टीन बाय ट्वेंटी, ये है एक्सपेरिमेंटल Probability. अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछता हूँ, लेट्स सी कि अब आपको समझ में आएगा नहीं, आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिखना कि ये मेरे पास जैसे ताश है, ठीक है, ये मेरे पास कार्ड्स हैं। अब इन कार्ड्स में से कोई एक कार्ड मैं रैंडमली ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, कोई एक कार्ड रैंडमली मैं इसमें से निकालता हूँ, तो आप मुझे ये बताओ कि वो कार्ड ब्लैक कलर का कार्ड होगा, उसकी Probability क्या है, पहला क्वेश्चन।
सेकंड क्वेश्चन, मेरे पास कार्ड्स हैं, उन कार्ड्स में से मैं एक कार्ड रैंडमली ड्रॉ करता हूँ तो वो ब्लैक कलर का किंग होगा, इसकी Probability कितनी है आप ये बताओ, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन, ये मेरे पास एक डाइस है जिसको मैंने 100 बार फेंका, 100 Trials हुए उसके, 10 टाइम्स 1 आया, 25 टाइम्स 2, 15 टाइम्स 3, 15 टाइम्स 4, 20 टाइम्स 5 और 15 टाइम्स 6। तो मुझे ये बताओ कि अब 5 के आने की एक्सपेरिमेंटल Probability कितनी होगी। अब मैं एक बार फिर से क्विकली सारी चीज़ें रिपीट कर देता हूँ। देखो, पहली बात, Probability कभी ज़ीरो से कम नहीं हो सकती और 1 से ज़्यादा नहीं हो सकती। और अगर आप परसेंटेज में लिखते हो तो परसेंटेज का मतलब ये है कि वो ज़ीरो परसेंट से कम नहीं हो सकती और हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकती, लेकिन उसमें हंड्रेड परसेंट लिखना ज़रूरी है। ये वन से ज़्यादा क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि आपकी फेवर में जो Outcomes हैं, आपकी फेवर में जो Outcomes हैं वो टोटल आउटकम से कभी ज़्यादा हो ही नहीं सकती, राइट। ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है कि जितनी भी टोटल पॉसिबल Outcomes हैं सारी की सारी आपके फेवर में है, तो सिक्स बाय सिक्स हो जाएगा तो वन हो गई। और अगर कोई भी आपकी फेवर में नहीं है तो ज़ीरो बाय सिक्स हो जाएगा तो ज़ीरो हो जाएगी। तो Probability हमेशा ज़ीरो और वन के बीच में ही लाई करेगी। अगर आपका आंसर इसके अलावा कुछ और आ रहा है, ज़ीरो से कम या एक से ज़्यादा, तो इसका मतलब आप कुछ ना कुछ गलत कर रहे हो। ट्रायल का मतलब जैसे ये मैंने डाइस एक बार फेंका और उसका मैंने आउटपुट नोट कर लिया, ये एक ट्रायल हो गया। दूसरी बार फेंका, दो ट्रायल हो गए। तीसरी बार फेंका, तीन Trials हो गए। Outcomes, इसमें जैसे मेरे पास छः डिफरेंट Outcomes हो सकती हैं, तो पॉसिबल, टोटल पॉसिबल Outcomes इसमें कितनी हो सकती हैं? छः। और मेरी फेवर में जो मुझे चाहिए, जिस इवेंट के लिए मैं खेल रहा हूँ वो मेरी फेवर का इवेंट है जिसकी मुझे Probability निकालनी है, ठीक है। उसके बाद हमने इवेंट के बारे में बात की कि हमारे पास या तो Independent इवेंट हो सकता है या Dependent इवेंट। Independent इवेंट जैसे मैंने एक बार डाइस फेंका, अब दूसरी बार जब फेंकूंगा तो उसका पिछली बार के इवेंट से कोई लेना देना नहीं है कि पिछली बार क्या आया था। दूसरी बार फेंकता हूँ वो इवन भी आ सकता है, ऑड भी आ सकता है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स कुछ भी आ सकता है, उसका पिछले इवेंट से कोई लेना देना नहीं। Dependent इवेंट जब एक इवेंट पिछले इवेंट के ऊपर Dependent हो, जैसे मेरे पास मल्टीपल कलर के कंचे हैं और उनमें से मैंने रेड कलर का कंचा निकालने की Probability फाइंड आउट करनी है। अब मैंने उसमें से एक कंचा निकाला, उसका कलर नोट किया लेकिन वापस नहीं रखा, तो अब जब दोबारा मैं उनमें से कोई और कंचा निकालूंगा तो Probability डिफरेंट होगी। तीसरा इक्वली लाइकली, जैसे ये डाइस है बिल्कुल सेम साइज़ का, इसको जब मैं फेंकता हूँ तो किसी भी नंबर के आने की Probability बिल्कुल बराबर है, इसको हम बोलते हैं इक्वली लाइकली। दूसरी तरफ अगर मैं ये क्यूबॉइड शेप का हो तो हमेशा या तो यही ऊपर आएगा या ये ऊपर आएगा, ज़्यादातर यही दोनों ऊपर आएंगे और बाकियों के आने के चांसेस बहुत कम है, तो ये इक्वली लाइकली इवेंट नहीं हुए। और बाकी थ्योरेटिकल और एक्सपेरिमेंटल मैंने बहुत डिटेल में आपको समझा दिया। अब आने वाले जो क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे वो मोस्टली सारे एक्सपेरिमेंटल Probability के ऊपर ही बेस्ड हैं, which is very very easy to solve.
Right? So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.